कानपुर के बर्रा में संजीत यादो के अपरन हत्याकांड के बाद अब एक और अपरन हत्याकांड का मामला सामने आया है। अपरन हत्याकांड का खुलासा करते हुए बताया कि बर्रा निवासी दोनों सके भाई सोनू और मोनू ने ठेकेदार सुनील को घर खाली कराने के बहाने बुलाया और फिर बंद मकान में उसकी हत्याकर दी। इसे आरूपियों ने पुलिस को घुमरा करने के लिए सवारी वैन में फेक दिया था। फिलाल सुनील हत्याकांड में दोनों आरूपियों को पुलिस ने गिरफतार कर लिया है और उन्हें जेल भेजा जा रहा है। तो वहीं बर्रा में पहले संजीब और अब सुनील अपर्रण खत्याकांड से पुलिस की किरकिरी हो। इंडियन प्राइम यूज के लिए हिमाचु स्रिवास्तों के रिपोर्ट। करें लिए यह आपको पता होगा है कि दिलांग शार को गुमसुद की दज की गई थी सुनील कुमार जी की भगा ठाने में। वो संबंद में फिर उनकी तलास के लिए टीमें तमाम गई थी वे आज तारीक को जो है कि परिजलों ने एक अपरहर का के संबंद में तारीर दी थी की सोनू विश्वकर्मा जो की उनके पड़ूस में रता था और एक मकान बगल में उसके रता था वो पहले मकान इनी सुन बता किये कई बार टेलिफोनिक वहरता हुई उसी के क्रम योजनाबद तरीके से उसको अपने घर में बुला के अपो और अपने भाई में क्योंकि वो मकान नहीं खाली करना चाहता था और ये किसी को संबंद में किसी से जो है जो ने जो है बयाना ले लिया था कोई नमेश अपना समान खाली करनो और उस दिन वह दोनों भाई अपना योजनाबर तरीके से इनको घर बुलाएं और बुलाते ही जो है उके उपर हम्रावर हो गए और दौनोंने इंको मारने बाद जो है उसी दिन ही दिड़ में ही इनको एक रस्टी बोले में इस तरह जो है जूपक पूरा बान्हा और बान करके उसमें बोले में तमाम और बोरे डाल दिये कि उसका एक जो है वह गठर की तरह दिखें और उसको लेके दोनों भाई इसकूटी से इसकूटी से दोनों भाई लेके बिदुनु थाना चेत्र ताथय तोपे नगर होते हुए अंदर-अंदर जो है प्रेंके चले आए थे जो इसके संबंद में शे तारिक को इनको बिदुनु में चुकि बाड़ी बरामद हुए थी बिदुनु के दोरा ठाना बिदुनु के दोरा पंच्चायत नावा पोस्मार्टर की कारवाई यब की गई थी तो सुचना हमनों को भी लिए इनके अचान नहीं पाए थे फिर इनका चुकी हत्यारों ने जो है इनकी हत्या करने के बाद इनके मुबाइल को एक नवस्ता से जो घाटमपूर के लिए जो सवारी गाड़िया जो वहन चलती है उसमें प्लांड कर दिया था और उस दिन भी चुकी एक दिन लगाता रह जो है द इनके माली गई थी वह मुबाइल भी वरामद हुआ वाजनी भी वरामद हुआ उनसे प्लाक वेरिफाई हुआ फिर इस से पूंस्ताश के दौरान इसने जो है अपनी पहले अपनी तबीयों तो बहुत हरा होना फिर बताया फिर उसको पर इसी मुखबिर की इस सूचना बह इस रास्ते से इनों ने यह काम किया है और जहां बॉडी लेकर फिका है उस रास्ते को रहकी की गई वहां जो भी साक्षित से संबंदित होंगे तो कि दिन का मामला है तो तमाम CCTV कैमरे और यह लगे हैं उसे संबंद में इनके दूनों की जो है ले जाते हुए इनके CCTV फिट कि अब दूनों में पूस्ताइब करने वाला विगात काफी जिस अधन दू से कहा रहा था खाली कर दो कर दो तो अब उसने वह खार कि हम है उस मदान को चार्टे के कुछ जो है इनको उसने पैसा रूपया भी शाहिए लिगा इसका कहना है कि हमने पता किया तो यह सब यो है किसी और के नाम सी नहीं है इसलिए इसलिए वह मकान को खाली भी नहीं काना चाहता कि अब किसी तरीके से मुझपा सा पेपर पर करा कि हम मी रख लें और यह इदर लगा तार लबाव बना रहे थे चुकि एक बाटी थी रमेश कोई नाम है रमेश जी थे इन्होंने एडवांस पैसा ले लिया था और उनको वो उदर से कह रहा थे कि खाली करा गे थी यह कैसे सकता है कि लोगाना इसको इनके एक सर पर मारा है उसका गिर गया पिनके मुझ हो जो है दवा गिया और उसके बाद देखे कि मर गया इनको बोड़े में ही कपड़े आपड़े सबहने उतार के उसको उस रस्सी में पूरी तरसी बाटी परिंजन लागा था इस बात को कह रहते की यह परोसी है मकान मकान देखना रही थे लोगों ने अफ्रण किया है और पुलिस दिन पर दूसरे दिन को पर खbuzरासत के बहादे बाढ़ी परहा मोद之前 तब मामले का प्रशह कर लुग था कहां कमीशन में कहीं कभी नहीं रही चुकि उन्हों की शंका यह थी दूसरा चुकि आपको जानकारी होगी पूर्ण अस्वत नहीं थे और कि ये था कि व्यक्ति का जो व्याइन से बात प्रवाइल सांगो जहानाबाद में चल रहा था तो वो लोग भी एक हैरत कि मुबाइल हमारी बात पिता जी से हुई बंदब हमारे पापाई पास्पोन है किसी ने कहा कि बात करा हो तो उसने कहा तुमारे पापा अभी लेटिन करने गया है यह तमाम चीजे थी तो मुबाइ भी एक उसकी कड़ी थी एक तरफ जो है मुबाइल ले टीम लगी होई थी फिर जब इननों आठ तारीक को इनको पहले गुंसुद्गी दी आठ तारीक के संबंद लिए अपारण के संबंद लिए फिर इस इसी बीच अपना वही जो है उसकी तबियत भराब खराब का भान अभी दवाग अभी हस्कुताल और उनसे पूस्ता चुरी जब इसका क्लू हमको मिला और सक्ती से पूस्ता चुरी तो झाल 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 झाल